हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ gola kabab बनाने की रेसिपी। बस आप इसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे और आपके कबाब बनेंगे एकदम परफेक्ट, बहुत ही टेस्टी कबाब बनकर तैयार होने वाले हैं। तो चलिए हम देख लेते हैं कि कबाब को हम किस तरह से बनाते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर आधा किलोग्राम कीमा ले लिया है। इसको मैंने बारीक कीमा करके रख लिया है। बारीक कीमा करने से हमारे gola kabab अच्छी तरीके से बनते हैं। तो मैंने यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्ची का पेस्ट एक ही में पीस लिया है, इसको भी डाल देंगे। और यहाँ पर मैंने कुछ पाउडर मसाले ले लिए हैं। यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून garam masala और एक टेबल स्पून dhaniya पाउडर और हाफ़ टेबल स्पून हल्दी, एक टेबल स्पून jeera powder, एक टेबल स्पून भुना हुआ जीरा और एक टेबल स्पून नमक, एक टेबल स्पून kasuri methi और एक टेबल स्पून पीसा मिर्चा। ये सारे मसाले हम इसमें डाल देंगे। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा, जितना तीखा आपको पसंद है उतना डालिएगा। और ये सारे मसाले डालने के बाद हम इसमें दो मीडियम साइज़ की तली हुई प्याज इसमें डालेंगे। इससे क्या होता है कि तली हुई प्याज gola kabab में डालने से इसका टेस्ट बढ़ जाता है। यहाँ पे दो टेबल स्पून मैंने corn flour डाला है और इसको भी अच्छी तरीके से मिलाएंगे। और यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून chat masala डाला है। और इसके बाद मैं यहाँ पे दो टेबल स्पून के करीब भुना हुआ besan डालेंगे। इससे क्या होता है कि हमारा gola kabab बहुत ही शानदार बनके तैयार होते हैं। ये सारे मसाले डालेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून के करीब रिफाइंड तेल। ये सब डालकर हम इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। इन सारी चीज़ों को डालकर हम इसको अच्छी तरीके से हाथों से मसल मसल कर मिला लेंगे। आप चाहें तो ग्लव्स पहन के भी मिला सकते हैं। मैंने इसको अच्छी तरीके से हाथों से ही मिलाया है और इसको मिलाने के बाद मैं इसे पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दूँगी। हमारा कीमा रेस्ट हो गया है। अब हम gola kabab बना लेते हैं। हम थोड़ा सा कीमा लेंगे और हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इसको अच्छी तरीके से हाथों से प्रेस करके एक अच्छा गोला का शेप दे देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इतने मिक्सचर में बाईस से तेईस gola kabab बनाकर रेडी कर लिया है। आप देख सकते हैं कि हमारे सारे gola kabab बनके तैयार हैं। इसके बाद हम यहाँ पर तेल को अच्छी तरीके से गरम कर लेंगे। मैंने यहाँ पर कढ़ाई रख दी है और हमारा तेल प्रॉपर मीडियम पे अच्छी तरीके से गरम हो गया। इसके बाद मैंने एक एक करके gola kabab इसमें डाल देना है और इसको पाँच से सात मिनट तक अच्छी तरीके से एक साइड का पकाएंगे और इसको साइड को चेंज करके फिर से हम पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे। सारे कबाब को फ्राई करने में हमें दस से पंद्रह मिनट तक लग सकते हैं, क्योंकि हमें फ्राई करने के लिए हल्की आंच का इस्तेमाल करना है, इसलिए हमने यहाँ पर हल्की आंच का इस्तेमाल किया है। आप देख सकते हैं कि मैंने थोड़ा-थोड़ा इसमें gola kabab डाला है और इसको अच्छी तरीके से फ्राई किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा फ्राई हो गया है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
आप देख सकते हैं कि हमारे gola kabab एकदम परफेक्ट बनके तैयार हुए हैं। टोटल इसको पकाने में 12 से 13 मिनट लग चुके हैं। अब हमारा gola kabab एकदम रेडी है। और इस तरह से बहुत ही शानदार हमारे gola kabab बनकर तैयार हुए हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, फैमिली और फ्रेंड में शेयर करें। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।